जी नमस्कार दोस्तों, ज्ञानालय में आपका स्वागत है। आज का वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है क्योंकि आज हम लोग पढ़ाई करेंगे एजुकेशन की जितनी भी स्कीम्स हैं, प्रोग्राम हैं या फिर पोर्टल्स हैं, जितने कमीशन बने हुए हैं, जितनी पॉलिसी आ चुकी हैं, जो जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं एजुकेशन, चाहे वो करंट अफेयर्स हो या एजुकेशन से रिलेटेड जीके हो। अब हम ये नहीं कह रहे हैं कि हम जो है हड़प्पा काल से शुरुआत करेंगे, हम लोग जो है अंग्रेजी शासन से शुरुआत करेंगे। अंग्रेजी शासन में क्या क्या मेन चीज़ें आई थी शिक्षा को रिलेटेड, और फिर बाकी की चीज़ें हम लोग देखेंगे कि अभी हाल ही में जितनी कितनी स्कीम चली हुई है, निष्ठा ऐप क्या है, पोर्टल कितने बने हुए हैं, कौन से प्रोग्राम से लॉन्च किए गए हैं, स्टडी इन इंडिया पोर्टल क्या है, स्कॉलरशिप पोर्टल क्या है, एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल क्या है, ये सारी चीज़ की सारी चीज़ें हम लोग जानेंगे। तो EMRS की एग्जामिनेशन में हम लोगों ने सिलेबस देखा था कि जीके का जो सिलेबस है उसमें साफ साफ लिखा हुआ भैया कि जो चीज़ पूछी जाएगी, क्योंकि जीएस का सिलेबस असीम होता है, उसमें हिस्ट्री आप कुछ भी पढ़ लो, हिस्ट्री भूगोल आप पढ़ लो, आप जो इकोनॉमी पढ़ लो, आप पॉलिटी पढ़ लो, सारा चीज़ होगा। लेकिन उन्होंने एक स्टार लगा दिया कि भाई छोटा सा सिलेबस उन्होंने दिया है उसमें करंट अफेयर का या जीके का, उसमें सब कुछ उसी में करंट अफेयर भी है, उसी में जीके भी है, दोनों चीज़ एक साथ कर दी गई है। और उन्होंने स्टार लगा के कह दिया है, साफ साफ मुंह खोल के कह दिया है कि जो चीज़ पूछी जाएगी वो एजुकेशन से रिलेटेड होगी, यानी जो ज़्यादा इम्फेसिस हम करेंगे, जिस पे हम ज़्यादा प्रेशर देंगे, जिस पे ज़्यादा ध्यान देंगे, वो होगा एजुकेशनल करंट अफेयर या फिर Educational GK होगी। तो आज का वीडियो हमारा जो रिलेटेड है वो एजुकेशन से रिलेटेड है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है किसी भी पोस्ट के लिए, EMRS के सभी पोस्ट के लिए, तो ध्यानपूर्वक देखिएगा। और इसका PDF भी आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाके डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड करने के बाद आप तब इसको समझ पाएंगे इस PDF को, जब आप ये पूरा वीडियो देखे होंगे, क्योंकि शॉर्ट में लिखा हुआ है, संक्षेप में लिखा हुआ है, रिवीजन के लिए आपके लिए PDF आपकी ज़रूर हेल्प करेगा। तो चलिए देखते हैं। अब हम लोग थोड़ा सा अगर शिक्षा की बात करें तो हमारी शुरुआत हो जाती है। अगर आपके पास टाइम होगा तो थोड़ी सी हिस्ट्री आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। आप इसकी शुरुआत करोगे हड़प्पा से। भाई हड़प्पा में आपको एक लिपि मिली थी, एक जो है पूरा जो उसकी हड़प्पा की लिपि थी वो आज तक कोई पढ़ नहीं पाया है। जाहिर सी बात है, उसको पढ़ने के लिए बहुत लोगों ने प्रयास किया कि हड़प्पा की जो लिपि हमें प्राप्त हुई थी, जो मोहरे, जो चिन्ह और जो निशान प्राप्त हुए थे, उसको पढ़ने का बहुत प्रयास किया गया, लेकिन आज तक कोई पढ़ नहीं पाया। उसके बाद तुरंत हड़प्पा के बाद शुरू हो जाता है आपका वैदिक काल आ जाता है। वैदिक काल मतलब वेदों का काल, वैदिक काल आ जाता है। वैदिक काल में आपके चारों वेद आ जाते हैं। चार वेद आपके हो गए, सामवेद, दंड, सामवेद, साम, ऋग्वेद, सामवेद, अर्थवेद और ये सारे यजुर्वेद, ये सारे चार वेद आपके आ गए। 108 आपके उपनिषद आ गए, इसी में उपनिषद आपको पढ़ना था, उपनिषद आ गए। छः वेदांग आ गए, छः वेदांग आ गए। उसके बाद फिर आपके जो है सोलह जो है संस्कार हो जाते हैं, सोलह संस्कार इसी में दिया हुआ, सोलह संस्कार हो गए आपके, और अट्ठारह पुराण हो गए, रामायण और महाभारत ये हो गए। तो ये सारा का सारा क्या था, ये सब आप प्राचीन भारत में जो ये शिक्षा की पद्धति थी, यानी गुरुकुल व्यवस्था थी, सारा कुछ गुरुकुल जैसा होता था। जैसा आपका एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल है, ये भी गुरुकुल जैसा ही है, मतलब शिक्षक और जो छात्र हैं वो सब एक साथ ही रहेंगे, एक कैंपस में रहेंगे, वहीं रहेंगे, वहीं पढ़ेंगे। तो प्राचीन शिक्षा व्यवस्था गुरुकुल व्यवस्था थी। और इसी में आपका सब जो विश्वविद्यालय थे, यहाँ पे आपका कुमार गुप्त का जो है नालंदा विश्वविद्यालय आ जाएगा। प्राचीन काल में जो एक बड़ा विश्वविद्यालय था नालंदा विश्वविद्यालय था, कुमार गुप्त प्रथम ने बनाया था, गुप्त काल में बना था। आपका तक्षशिला विश्वविद्यालय आ जाएगा, आपका जो है विक्रमशिला विश्वविद्यालय आ जाएगा। ये सारी की सारी चीज़ें प्राचीन काल की थी। उसके बाद जब आप आगे बढ़ोगे, मौर्य मगध का, मगध में जो साम्राज्य था, मगध साम्राज्य में था, मौर्य आए, गुप्ता आए, गुप्तोत्तर आए, उसके बाद फिर राजपूत लोग आ गए, उसके बाद फिर जो है सारा जो है कुछ चलाए, उसके बाद दिल्ली सल्तनत आई और उसके बाद फिर मुगल आ गए। मुगल्स के में भी सारा कुछ चीज़ें जितनी भी थी, उसके बाद औरंगजेब आ जाता है, उत्तर मुगल काल के जो कमज़ोर शासक होते हैं, फिर उसके बाद जो है विदेशी ताकतें आ जाती हैं, फ्रांस आ जाता है, पुर्तगाल आ जाते हैं, अंग्रेज आ जाते हैं। तो ये सारा का सारा आपका मोटा मोटा एक इतिहास का टाइमलाइन हो गया। हम लोग शुरू करते हैं अपने क्वेश्चन से। अब हम शुरू करते हैं, मेनली हमारा जो फोकस है वो रहेगा कि अंग्रेज़ों से पहले की, यानी स्वतंत्रता से पहले के समय में जो कमीशन आए या जो आयोग आए या फिर जो कोई प्रोग्राम शुरू किया उसकी, और उसके बाद फिर हम लोग स्वतंत्रता के बाद की देखेंगे और फिर करंट अफेयर से देखेंगे। पहली चीज़ जो हम लोगों ने पढ़ी थी इससे पहले, कलकत्ता मदरसा की स्थापना हुई थी अंग्रेजों द्वारा। कलकत्ता मदरसा की स्थापना की गई थी, कब की गई थी? 1781 में कलकत्ता में की गई थी। मदरसा है तो मदरसे में किस चीज़ की पढ़ाई होती है? अरबी फारसी की पढ़ाई होती है। हम सभी जानते हैं कि अंग्रेज़ों के पहले जो होता है भारत में मुग़ल शासक रहते थे, वो तो मुग़ल शासक जो होता है उनके यहाँ जो कानून चलती थी, जो किताबें चलती थी, वो अरबी फारसी ही चलती थी। देश में जो कानून व्यवस्था थी वो भी अरबी फारसी में था। तो अंग्रेज़ जो है भारत की जो व्यवस्था थी, जो शिक्षा व्यवस्था थी, उसकी पढ़ाई के लिए वो खुद जानना चाहते हैं कि भारत में क्या सिस्टम है, कैसे काम करता है। इसलिए उन्होंने ये जो है वारेन हेस्टिंग्स ने जो है, वारेन हेस्टिंग्स ने कल कलकत्ता कलकत्ता मदरसे की स्थापना कब की थी? 1781 में की थी। तो ये था अरबी फारसी के लिए। उसके बाद एक और विद्यालय बनाया गया, संस्कृत महाविद्यालय काशी में बनाया गया, बनारस में बनाया गया 1791 में। संस्कृत महाविद्यालय ये संस्कृत की पढ़ाई के लिए बनाया गया। हम सभी जानते हैं कि जो बनारस जो है शिक्षा का बहुत बड़ा केंद्र रहा है, प्राचीन काल में भी काशी रहा है, काशी जिसको बनारस कहते हैं, और वो एक आध्यात्मिक और पौराणिक या फिर जो है धार्मिक नगरी भी है। तो संस्कृत महाविद्यालय जो पहला संस्कृत महाविद्यालय खोला था जोनाथन डंकन वो थे जिन्होंने इसकी स्थापना की थी। जेडी मतलब जोनाथन डंकन साइड में लिख दिया है। तो जोनाथन डंकन ने 1791 में भारत में पहला संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना बनारसी में की थी। इसका उद्देश्य यह था कि जो संस्कृत के ग्रंथ है, संस्कृत भाषा के जो साहित्य हैं, उसके अध्ययन के लिए इस महाविद्यालय की स्थापना हुई थी। उसके बाद आप आ जाइए, एक और जो पॉइंट है जिसको आपको नोट करना है कि 1813 में एक चार्टर एक्ट आया था। चार्टर एक्ट जो है ईस्ट इंडिया कंपनी लाती थी।
तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने एक चार्टर एक्ट लाया था 1813 में, और इसमें कहा गया था कि एक लाख रुपए व्यय किया जाएगा, एक लाख का बजट दिया गया था किसके लिए? शिक्षा के विकास के लिए। वो भारत के लिए नहीं था कि हम भारत की कोई जो है भारतवासियों के लिए कोई मदद के लिए था, उन्होंने था वो अंग्रेजी उसको पढ़ना चाहते थे। अंग्रेज जो है भारतीय शिक्षा को, भारतीय किताबों को, उसके विकास के लिए वो जानना चाहते, वो भारत में जो है बाबू बनाना चाहते थे अंग्रेजों के लिए, जो दिमाग से जो है अंग्रेजी हों लेकिन दिखने में भारतीय हों। तो बाबुओं की फौज बनाने के लिए उन्होंने क्या किया था, 1813 में एक चार्टर एक्ट लाए थे और उस चार्टर एक्ट में उन्होंने प्रावधान किया था कि एक लाख रुपया हर साल जो है उन्होंने बजट पे जो है खर्च करेंगे, एजुकेशन पे, शिक्षा पे खर्च करेंगे। तो ये आपके लिए ज़रूरी हो जाएगा। उसके बाद फिर मैकाले आ जाता है। लॉर्ड मैकाले ले 1835 में एक जो है मिनट लेके आता है, अपना विवरण पत्र लेके आता है मैकाले। मैकाले जो था ये विधि आयोग का सदस्य था। उसी समय एक विधि आयोग बनाया गया था। विधि आयोग जो है जितने भी भारत में जो होता है विधि थे, मतलब कानून थी, उसके लिए बनाया गया था। तो मैकाले जो है 1835 में इसने एक विवरण पत्र बनाया था जिसमें शिक्षा के संबंध में बहुत सारी सिफारिशें की थी। और ये सबसे बड़ी बात है कि हमेशा ये अंग्रेजी शिक्षा की वकालत करता है, यानी सब कुछ जो है भारतीयों को अंग्रेजी की शिक्षा दी जाए तभी ये हमारे काम में आएंगे। तो इसका यही था। मैकाले का एक था डाउन फिल्टरेशन थ्योरी भी इसने शिक्षा के क्षेत्र में मैकाले ने दी थी। उसने ये कहा था कि ऊपर वाले जो है, जो अपर क्लास है उसको पढ़ा दीजिए और फिर शिक्षा जो है, जो एजुकेशन है वो धीरे धीरे छन छन के नीचे जाती रहेगी। तो ये था मैकाले का। मैकाले के तुरंत बाद वुड डिस्पैच आ जाता है। वुड डिस्पैच यानी चार्ल्स वुड थे, ये जो कंपनी थी उसके जो कंट्रोल, कंट्रोलर थे, यानी जो नियंत्रण बोर्ड था उसमें एक सदस्य था ये वुड डिस्पैच। अठारह सौ चौवन में वुड डिस्पैच आया। वुड डिस्पैच मतलब एक लेटर इसने लिखा था, किसको? लॉर्ड डलहौजी को लिखा था। लॉर्ड डलहौजी उस समय गवर्नर जनरल हुआ करता था भारत का। उस तो वुड डिस्पैच ने एक लेटर लिखा था जो शिक्षा से रिलेटेड था। इसी डिस्पैच को इसको अंग्रेजी में भारतीय शिक्षा का मांगना मैग्ना कार्टा कहा जाता, मैग्ना कार्टा कहा जाता है, यानी अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा इसी वुड डिस्पैच को कहा जाता है। और वुड डिस्पैच ये कहता है, ये कहता था कि जो आ, मतलब प्राथमिक शिक्षा होती है, बेसिक शिक्षा होती है, वो भारतीयों को वो मातृभाषा में ही दी जाए और ऊपर वाली जो एजुकेशन होती है वो अंग्रेजी में दी जाए। तो वुड डिस्पैच आपको याद हो गया। समय था अठारह सौ चौवन, Wood dispatch Charles Wood था। इसे अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है और इसमें जो है प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में दिए जाने की वकालत की थी। तो कोई भी चीज़, हर जितनी भी आपकी कमीशन है या फिर प्रोग्राम है, तीन चीज़ सिर्फ पढ़ के जाना, बहुत ज़्यादा डीप में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। पहली चीज़ है कि कब शुरू हुआ था और अगर अभी करंट से जुड़ा हुआ तो किसने उसको शुरू किया था या लॉन्च किया था, और तीसरा चीज़ उसका उद्देश्य है, मतलब किस लिए लॉन्च किया गया था, उसका उद्देश्य क्या था। तो यही तीन चीज़ हर प्रोग्राम, हर स्कीम, हर पोर्टल के लिए इतना कम से कम पढ़ लीजिएगा, उससे काम आपका हो जाएगा। फिर चाहे करंट में पूछे या जीके में पूछे, आप उसको सॉल्व कर लोगे। फिर हमने मैकाले हो गया पैंतीस में, फिर चौवन में हम आ गए वुड डिस्पैच, और उसके बाद हम सत्तावन में आ गए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आप सभी को याद ही है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ही अठारह सौ सत्तावन में कहा गया कि तीन विश्वविद्यालय बनाने की घोषणा अंग्रेजों द्वारा की गई थी। कलकत्ता में, मद्रास में और मुंबई में तीन विश्वविद्यालय बनाए जाएंगे जो लंदन विश्वविद्यालय की तर्ज पर बनाए जाने थे।
उसके बाद फिर अठारह सौ बयासी का समय आ गया, हंटर कमीशन आ गई। हंटर कमीशन जो है प्राथमिक शिक्षा की वकालत करता है, प्राथमिक शिक्षा की, प्राथमिक शिक्षा की वकालत जो है हंटर कमीशन एक बना था। हंटर कमीशन एक कमीशन मतलब आयोग बनी थी, इसने प्राथमिक शिक्षा पे जोर देने की बात कही थी, अठारह सौ बयासी में ये बना था। उसके बाद फिर आ जाइए आप जो है सैडलर आयोग। सैडलर आयोग 1917 में बना था। सैडलर आयोग जो है कलकत्ता विश्वविद्यालय जो बना था अठारह सौ सत्तावन वाली, ये कलकत्ता विश्वविद्यालय, तो कलकत्ता विश्वविद्यालय में शैक्षणिक सुधार के लिए सैडलर आयोग 1917 में बना था। उसके बाद फिर वर्धा योजना आ जाती है। जाकिर हुसैन जो है इसके अध्यक्ष थे, गांधी जी का इसमें बड़ा योगदान था। अठा उन्नीस सौ सैंतीस में ये वर्धा आयोग आया था। वर्धा आयोग जो है क्योंकि भारतीय लोगों ने द्वारा बनाया गया था, भारतीय लोगों की शिक्षा योजना थी, तो सारा कुछ क्या था, गुरुकुल टाइप की शिक्षा पे, चरित्र निर्माण पे, मातृभाषा की, इन सारी की वकालत जो है वर्धा शिक्षा योजना करती है। फिर आ जाइए आगे बढ़ते हैं, फिर हमारा क्या बनता है। अब अब हम आगे स्वतंत्रता के बाद, हमारा सैंतालीस तक काम हो गया लगभग, मोटा मोटा हमने पढ़ लिया। अब स्वतंत्रता के बाद की कहानी पढ़ लेते हैं। तीन बड़े आयोग बनाए गए थे शिक्षा के सुधार के लिए और तीन ही अब तक जो है एजुकेशन पॉलिसी आई है। तो पहला जो आयोग बना था शिक्षा सुधार के लिए वो था राधाकृष्णन आयोग, जो भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जिनके याद में पाँच सितंबर को जो है शिक्षक दिवस भी मनाया जाता है। तो राधाकृष्णन आयोग बना था उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास में, सर्वपल्ली राधाकृष्णन इसके अध्यक्ष थे और ये विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग के नाम से भी जाना जाता है, यानी उच्च शिक्षा में सुधार के लिए इस आयोग की, राधाकृष्णन आयोग का गठन किया गया था। उसके बाद आ जाइए दूसरा आयोग मुदालियर आयोग बनाया गया था, कब? उन्नीस सौ बावन में बना था, ये अड़तालीस उनचास हो गया। उसके बाद बावन में आ जाइए, ये बना था मुदालियर माँ से मुदालियर माँ से माध्यमिक शिक्षा, ये माध्यमिक शिक्षा में सुधार के लिए मुदालियर आयोग का बनाया गया था। और डॉक्टर लक्ष्मी स्वामी मुदालियर, ये मद्रास यूनिवर्सिटी के जो है वाइस चांसलर थे, इनकी अध्यक्षता में, लक्ष्मी स्वामी मुदालियर की अध्यक्षता में ये आयोग बनाया गया था, माध्यमिक शिक्षा पे जुड़ा हुआ था। उसके बाद आपका कोठारी आयोग आ जाता है। कोठारी आयोग उन्नीस सौ चौंसठ में बना था, छाछठ में इसने अपनी रिपोर्ट दी थी। अध्यक्ष इसके यूजीसी के जो उस समय के चेयरमैन थे डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी, उनकी अध्यक्षता में बनाया गया था। इसने कहा था कि भारतीयों को मातृभाषा के बढ़ावा देने के लिए सबसे पहले कोठारी आयोग ने सबसे ज़्यादा मतलब इसमें फोकस किया था कि बच्चों को जो है मातृभाषा में शिक्षा दिया जाए। और ten plus two plus three वाला जो स्कीम था कोठारी आयोग ने ही अनुशंसा की थी, सिफारिश की थी। उसके बाद ये हो गए तीन आयोग आपके, और तीन ही आपके जो है क्या बनाए गए हैं, एजुकेशन पॉलिसी। सबसे पहले एजुकेशन पॉलिसी, ई ई पी मतलब एजुकेशन पॉलिसी, तो सबसे पहले एजुकेशन पॉलिसी बनी, कब बनी? उन्नीस सौ अड़सठ में बनी। और उसके बाद एक और new education policy Rajiv Gandhi सरकार द्वारा बनाया गया उन्नीस सौ छियासी में। और अब सबसे नया एजुकेशन पॉलिसी है वो है दो हज़ार बीस वाली एजुकेशन पॉलिसी, जो ये ten plus two plus three वाला था, इसने नई एजुकेशन पॉलिसी में five plus three plus थ्री प्लस फोर का कॉन्सेप्ट अब इसमें आ गया। तो चलिए हम लोगों का ये मोटा मोटा हम लोगों ने पूरी इतिहास सब कुछ इसमें देख लिया है। अब शुरू करते हैं, थोड़ी सी और चीज़ देख लेते हैं। कुछ स्कीम शुरू की गई हैं, कुछ कार्यक्रम शुरू किए गए हैं। हम थोड़ा थोड़ा जो मोटा मोटा हमारे एग्जामिनेशन के लिए जरूरी है उसको पढ़ लेते हैं। सबसे पहले शुरुआत हुई थी ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड योजना की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ सतासी में। छियासी में जो है कब आया था, उन्नीस सौ छियासी में जो है न्यू एजुकेशन पॉलिसी आ गई थी। उसी के बाद तुरंत ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड की शुरुआत उन्नीस सौ सतासी में हुई थी। क्यों शुरू किया गया था? प्राइमरी स्कूलों में मूलभूत सुविधाओं के विकास के लिए, क्योंकि प्राइमरी स्कूल खुले हुए थे, उनकी स्थिति बहुत ख़राब थी। उन स्कूलों के, प्राइमरी स्कूलों के विकास के लिए, उनमें मूलभूत सुविधाओं के विकास के लिए इस योजना की शुरुआत की गई थी। उसके बाद आ जाइए सर्व शिक्षा अभियान शुरू हो गया दो हज़ार एक में। दो हज़ार एक में सर्व शिक्षा अभियान, सर्व शिक्षा का मतलब यह सबको शिक्षित कर दो, यही इसकी स्कीम के साथ, इसकी उद्देश्य के साथ इसकी शुरुआत हुई थी। फिर आ जाइए छियासवां संविधान संशोधन, दो हज़ार दो में छियासवां संविधान संशोधन किया गया और इस संविधान संशोधन से एक और अनुच्छेद जोड़ा गया, अनुच्छेद एम आर्टिकल इक्कीस ए जोड़ा गया। आर्टिकल इक्कीस ए और अनुच्छेद इक्कीस ए जो है क्या है, मौलिक अधिकारों से जुड़ा हुआ है, जिसमें जीवन का अधिकार दिया गया है। उसमें ए में जोड़ा गया कि छः से चौदह साल के बच्चों को अनिवार्य और मुफ्त शिक्षा का इसमें मौलिक अधिकार दिया गया कि सभी छः से चौदह साल के सभी बच्चों का ये मौलिक अधिकार दिया गया कि उनको शिक्षा दी जाएगी, सरकार की जिम्मेदारी है, मौलिक अधिकार है। उसके बाद फिर दे दिया गया साक्षर भारत कार्यक्रम शुरू किया गया, ये दो हज़ार नौ में इसकी शुरुआत हुई थी। साक्षर भारत मतलब साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए इसकी शुरुआत हुई थी। उसके बाद फिर एक अधिनियम बना दिया गया, राइट टू एजुकेशन एक्ट दो हज़ार नौ में, दो हज़ार नौ में बना और एक अप्रैल दो हज़ार दस को इसको लागू कर दिया गया था। यही जो इसमें फंडामेंटल राइट में दिया गया था वही चीज़ इसमें दे दिया गया कि छः से चौदह साल के बच्चों को फ्री और मुफ्त में, मुफ्त यानी अनिवार्य और फ्री शिक्षा दी जाएगी, इसलिए ये अधिनियम बना दिया गया था। फिर आ जाइए आप लोग जो है, हम लोग थोड़ी सी करंट अफेयर्स भी पढ़ लेते हैं। हम लोग जो है नई शिक्षा पॉलिसी जो बन गई है एन ई पी दो हज़ार बीस की। अब एन ई पी दो हज़ार बीस का इसका सबसे मतलब यही था कि जो मेन उद्देश्य है कि भारत को जो है एक नॉलेज सुपर पावर बनाना है, विश्व गुरु बनाने के लिए ये स्कीम, ये जो है नई शिक्षा, जो शिक्षा पॉलिसी लाई गई है। फिर क्या था, इससे पहले हम लोगों ने पढ़ ही लिया था, एक सौ उन्नीस सौ अड़सठ में आई थी और उन्नीस सौ छियासी में आई थी। और इसमें नया पाठ्यक्रम वही आएगा, जो पुराना वाला था ten plus two plus three को रिप्लेस करके क्या कर दिया गया, five plus three plus three plus four कर दिया गया है। और मतलब बच्चे कितने साल के होंगे, तीन से आठ साल के बच्चे, आठ से ग्यारह साल के बच्चे, ग्यारह से चौदह साल के बच्चे और चौदह से अट्ठारह साल के लिए बच्चे। तो ये पूरा स्कीम आ गया इसमें। और इसमें सबसे ज़्यादा दिया गया कि बहुभाषावाद पे, यानी ट्रिपल फार्मूला, ट्रिपल लैंग्वेज वाला फार्मूला आ गया, तीन भाषाएँ कम से कम पढ़ाई जाएंगी और भारतीय भाषाओं को इस पे बढ़ावा दिया गया है। फिर आ जाइए अगला, एक और सी पीएम श्री योजना शुरू हो गई। पीएम श्री योजना का मतलब हो गया, श्री का मतलब पीएम तो प्रधानमंत्री हो गए, श्री का मतलब हो गया school for rising India, Shri short में इसको कर दिया श्री। इस योजना का क्या मतलब है भाई, उच्च गुणवत्ता वाली शिक्षा प्रदान करना, इसीलिए पीएम श्री योजना शुरुआत की गई थी। इसकी शुरुआत की गई थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा। कब शुरू किया गया था? 5 सितंबर शिक्षक दिवस था, 5 सितंबर 1922 को सोमवार के दिन ट्विटर पे इन्होंने इसकी शुरुआत की थी। ठीक है, तो इसमें जो है कम से कम जो होता है 1450 मतलब 14,500 स्कूलों के उन्नयन के और विकास के लिए इसकी जो योजना शुरू की गई थी। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, एक और चीज़ आ गई यहाँ पे, निपुण भारत योजना। निपुण, निपुण का मतलब है national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy Bharat mission, इसको शॉर्ट में कर दिया गया है निपुण। निपुण का पूरा मतलब वही हो गया, एन से national initiative for proficiency in reading, reading मतलब पढ़ सको, विथ क्या अंडरस्टैंडिंग, पढ़ना नहीं है समझ के पढ़ना है, अंडरस्टैंडिंग और न्यूमरेसी मतलब गणना करना आ जाए, गणित आ जाए, थोड़ा बहुत जोड़ घटाना आ जाए। तो निपुण भारत इसीलिए शुरू किया गया था। कब शुरू हुआ था ये? जुलाई 2021 में इसकी शुरुआत हुई थी और इसमें कहा गया है 3 से लेकर 9 साल के बच्चों को इसमें शामिल किया गया और प्री स्कूल से लेकर कक्षा 3 तक के बच्चे शुरू किए गए। ये कौन सा डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट इसको शुरू किया था? Department of school education and literacy, ministry of education, शिक्षा मंत्रालय का जो स्कूल वाला डिपार्टमेंट है वो इस योजना की इसने शुरुआत की थी। तो आप आगे बढ़ते हैं, निपुण हो गया। फिर ई विद्या योजना, प्रधानमंत्री ई विद्या योजना। ई का मतलब क्या होता है? ई जहाँ पे आ जाए उसका मतलब हो गया इंटरनेट या ई फॉर ऑनलाइन होता है। जो भी चीज़ इंटरनेट से उपलब्ध हो या ऑनलाइन उपलब्ध हो उसी के लिए ई होता है। तो जब वही कोरोना काल आया था, लॉकडाउन लगा था, उस समय ये सारी योजनाएं शुरू की गई थी। तो प्रधानमंत्री ई विद्या योजना था। इसमें एक और चीज़ थी दीक्षा। दीक्षा का मतलब है, दीक्षा का क्या मतलब है, यहाँ पे है डिजिटल, ये है दीक्षा। एचआरडी मिनिस्ट्री जो कि अब मानव संसाधन विकास मंत्रालय हुआ करता था, जिसका नाम बदल के जो होता है शिक्षा एवं विकास मंत्रालय कर दिया गया। तो एचआरडी मिनिस्ट्री जो है उस समय थी, कौन थी? निर्मला सीतारमन द्वारा इसकी योजना की शुरुआत की गई थी। किस? प्रधानमंत्री ई विद्या योजना की आठ अठारह मई 2020 में ही इसकी शुरुआत हुई थी। और ये जो दीक्षा है इसका पूरा मतलब है digital infrastructure for knowledge sharing, मतलब दीक्षा। और इसी के लिए एक पोर्टल बना था, एक मोबाइल ऐप बना था। जितनी भी आपकी ई पुस्तकें हैं, ई सामग्री है, सारा का सारा आपको इस पोर्टल पे मिल जाएगा, ऑनलाइन मिल जाएगा। तो आपको कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है। एक तरह से डिजिटल लाइब्रेरी है, जितनी भी किताबें हैं, जितने सामग्री हैं, वीडियो ऑडियो सारा कुछ सारा प्रधानमंत्री ई विद्या पे आपको मिल जाएगी। फिर आ जाइए, एक था एन सी एफ एफ एस और एक था जादुई पिटारा। जादुई पिटारा जो है लॉन्च किया गया था किसके द्वारा? एक जो है राष्ट्रीय पाठ्यक्रम की रूपरेखा यानी national curriculum framework for education stag N F F C, N C F F C और जादुई पिटारा। केंद्रीय मंत्री जो शिक्षा मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान जी द्वारा इसको जादुई पिटारा लॉन्च किया गया था, एनसीईआरटी ने इसको बनाया है। लॉन्च हुआ था, ये कब लॉन्च हुआ था? 20 फरवरी 2023 में इसे लॉन्च किया गया था। और क्या था ये कि स्टडी मटेरियल है, इसमें जादुई पिटारे का मतलब छोटे बच्चों के लिए है। उसको जब खोलोगे तो उसमें जो है खिलौने निकलते हैं, मतलब बच्चे खेले भी और सीखें भी उसी कॉन्सेप्ट पे है। तो जादुई पिटारा एक पोटली जैसी है, उसमें खोलोगे तो उसमें बहुत सारी किताबें, खिलौने, पजल्स, ये सारी की सारी मिल जाएगी। तो ये इसकी शुरुआत हुई थी कब? 20 फरवरी 2023 को शुरुआत किए थे धर्मेंद्र प्रधान, सारा कुछ सारा ये चीज़ हो गया। फिर आ जाइए आप एक निष्ठा, निष्ठा बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए, क्योंकि ये टीचर्स के लिए है, ज़्यादातर टीचर्स ट्रेनिंग के लिए बनाया गया है, शिक्षकों की ट्रेनिंग के लिए इसका मना, इसको निष्ठा ऐप लॉन्च किया गया। निष्ठा है क्या? निष्ठा का मतलब है N for national initiative for school heads, जो स्कूल के हेड हैं मतलब प्रिंसिपल हैं, एंड टीचर्स, टीचर्स आप लोग जो बनेंगे अगर पीजीटी टीजीटी में हो जाएगा। होलिस्टिक एडवांसमेंट निष्ठा, ये किस लिए बनाया गया? भारत में शिक्षकों और स्कूल प्रधानाचार्यों की एक क्षमता निर्माण के लिए इसकी शुरुआत की गई है। एचआरडी मिनिस्ट्री, जो उस समय एचआरडी मिनिस्ट्री होते थे, अब उसका नाम बदल दिया गया। रमेश पोखरियाल निशंक ने इसकी शुरुआत की थी, निष्ठा ऑनलाइन शुरुआत की थी। और ये शुरू हुआ था कब? 2019-20 में इसमें शुरू हुआ था। ट्रेनिंग कार्यक्रम है, मतलब इसमें ट्रेनिंग जो है, जो जितने भी टीचर होते हैं उनकी ट्रेनिंग निष्ठा ऐप से करवाई जाती है। फिर आ जाइए एक और चीज़ है निडियर, एनडीयर यानी नेशनल डिजिटल एजुकेशन आर्किटेक्चर, जिसको एनडीआर कहते हैं, या वास्तुशिल्प, वास्तुशिल्प संबंधी ब्लूप्रिंट है जो शिक्षा से संबंधित डिजिटल प्रौद्योगिकी आधारित अनुप्रयोगों को सक्षम बनाने हेतु मार्गदर्शन सिद्धांत का एक सेट तैयार करता है। तो एनडीआर का आपका मतलब हो गया। इसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लॉन्च किया गया था। कब लॉन्च किया गया था? 29 जुलाई 2021 में एनडीआर को लॉन्च किया गया था। एनडीआर मतलब an initiative by ministry of education, शिक्षा मंत्रालय की एक योजना है जिसमें क्या किया जाता है, मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स भी और इंफॉर्मेशन भी इसके साथ जुड़ी हुई है। फिर आ जाइए, आपको एक ज्ञान नेटवर्क बनाया गया है, एकेडमिक नेटवर्क के लिए वैश्विक पहल है ज्ञान जी आई ए एन, जिसका पूरा मतलब होता है global initiative for academic network, यानी ज्ञान। ज्ञान का मतलब क्या है कि भारत के जितने भी शिक्षण संस्थान के जितने भी लोग हैं, जितने भी वैज्ञानिक हैं, देसी हों विदेशी हों, कहीं भी रह रहे हों, उनको एक साथ जोड़ने के लिए नेटवर्क है ना भाई, नेटवर्क में क्या किया जाता है, जोड़ा जाता है। तो भारत के चाहे भारत में रह रहे हों चाहे विदेश में रह रहे हों, वो आपस में एक दूसरे से जुड़ें, इसीलिए इसकी शुरुआत कब की गई थी? 2015 में ही ज्ञान की शुरुआत कर दी गई थी। Global initiative for academic networks Gyan in higher education के में हुई चीज इनिशिएटिव ऑफ एम एच आर डी, इसी को भी एच आर डी मिनिस्ट्री ने शुरू किया था। कब शुरू किया था? 2015 में ही ये लॉन्च हो गया था। अब आ जाइए अगला देखते हैं, कला उत्सव 2023। कला उत्सव कब शुरू किया गया था? राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा के तहत शिक्षा मंत्रालय की एक पहल है कला उत्सव, और इसमें माध्यमिक स्तर के स्कूलों को कलात्मक प्रतिभा को बढ़ावा देने के लिए इस उत्सव को मनाया जाता है, जिसकी शुरुआत हुई थी 3 अक्टूबर 2023 को। आप इसको करंट के रूप में लीजिएगा, 3 अक्टूबर 2023 को कला उत्सव शुरू किया गया था। केंद्रीय जनजातीय मंत्रालय के मंत्री हैं अर्जुन मुंडा द्वारा उत्तराखंड में इसकी शुरुआत हुई थी देहरादून में। फिर आ जाइए आप अगला क्वेश्चन, शिक्षक पर्व एक पहल, ये भी एक शिक्षक पर्व है शिक्षक एक पर्व, एक पहल शुरू की गई थी। इस, इस पहल का मकसद था शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार करना। इसके लिए इसकी शुरुआत हुई थी। कब हुई थी? 2021 में इसकी शुरुआत हुई थी। ज़्यादा कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा थोड़ा आप मोटा मोटा इस चीज़ को जो है इन सारे टर्म से, इन सारे शब्द से आप वाकिफ़ रहिए, आपको फ़ायदा मिलेगा। क्योंकि कहीं से कुछ भी पूछ ले तो थोड़ा थोड़ा ऐसा ना हो कि हमें पूरा हम ब्लैंक हो जाए, कुछ भी ना पता हो। तो थोड़ा भी अगर हमें क्वेश्चन नहीं पता है तो हमें उसका आंसर भी थोड़ा थोड़ा कहीं कहीं मिल गया ना, तो हम अपना जो है काम हमारा चल जाता है। हम लोग जो है तुक्का उसमें जब लगा लगा लगाएंगे एलिमिनेशन रूल करके तो हमारा सही हो जाएगा। एक और national means cum merit scholarship भी शुरू किया गया, भारत सरकार की योजना है। इसमें जो जितने भी मेधावी छात्र होते हैं 9 से लेकर 12 तक के लगभग 1 लाख मेधावी छात्रों को छात्रवृत्ति देने के लिए इस योजना की शुरुआत की गई थी। ये मानव संसाधन विकास मंत्रालय की ये योजना है, जिसको शॉर्ट में एन एम एम एस स्कॉलरशिप के नाम से जाना जाता है। 2008 में ही इसकी शुरुआत हो गई थी। फिर आ जाइए, एक हो जाए ईशान उदय स्कॉलरशिप, एक और स्कॉलरशिप शुरू किया गया था। इसकी शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा की गई थी। कब? 2014-15 में शुरुआत हुई थी ईशान उदय स्कॉलरशिप। अब इसका क्या है, इस स्कॉलरशिप या इस छात्रवृत्ति का मुख्य उद्देश्य है कौन से, जो सामाजिक और आर्थिक रूप से जो कमजोर छात्र हैं उनके लिए छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी उच्च शिक्षा के लिए। तो बस यही, इसीलिए ईशान उदय स्कॉलरशिप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लॉन्च किया गया था। फिर एक दो है M D M scheme, M D M यानी मिड डे मील, नाम तो सुना होगा ना भाई। प्राइमरी, प्राइमरी सरकारी स्कूलों में क्या मिलता है, दो दोपहर का खाना होता है बच्चों को फ्री में खिलाया जाता है, जिसको क्या कहते हैं, मध्याह्न भोजन योजना कहते हैं। केंद्र सरकार की योजना है। इसकी शुरुआत 1995 में हुई थी। इससे पहले कुछ सरकारें चलाती थी, लेकिन केंद्रीय स्तर पे जो शुरुआत हुई थी, केंद्र प्रायोजित स्कीम के रूप में इसकी शुरुआत 1995 में हुई थी। फिर आ जाइए आप लोगों को, हम लोग जो है सीधे अब इसका नाम ही देख ले, 2021 में इसका नाम बदल के प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना के नाम से इसको जाना जाता है या पीएम पोषण योजना के नाम से जाना जाता है। जो एमडीएम था इसका नाम बदल के क्या कर दिया गया, 2021 में इसका नाम बदल के प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना या फिर पीएम पोषण योजना के नाम से कर दिया गया है। फिर आ जाइए, एक और चीज़ है राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान आर एम एस ए की अवधारणा क्या है, आर एम एस ए कब शुरू किया गया था, योजना 2009 में शुरू हुई थी। माध्यमिक शिक्षा में गुणवत्ता में सुधार लाने के लिए इस योजना की शुरुआत की गई थी। ज़्यादा कुछ जानने के लिए जरूरी नहीं है। उसके बाद आ जाए केंद्रीय बजट 18-19 में प्री नर्सरी से लेकर 12 तक के विभाजन के लिए बिना स्कूली शिक्षा को समग्र रूप से अपनाने का प्रस्ताव रखा गया। एक समग्र शिक्षा अभियान शुरू किया गया था। समग्र शिक्षा अभियान शुरू किया गया था कब? ये शुरू किया गया था केंद्रीय बजट जब आया था 18-19 में समग्र शिक्षा अभियान की शुरुआत हुई थी। प्री स्कूल से लेकर 12 तक के लिए एक कार्यक्रम शुरू किया गया था। समग्र या सबके लिए है। क्या था कि भाई सामान सीखो भी और सुनो भी, जानो बूझो, इसके लिए जो है गुणवत्ता सुधार के लिए इस कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी। थोड़ा सा बड़ा हो रहा है, लंबा हो रहा है, लेकिन ज़रूरी है इस चीज़ को जान लेना, क्योंकि जो है जो करंट अफेयर्स होंगे वो भी एजुकेशनल होंगे, जो आपका जनरल अवेयरनेस पूछा जाएगा वो भी एजुकेशनल होगा। तो थोड़ा सा थका हुआ है लेकिन पढ़ लो, समझ लो, जान लो, ये आपके जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट आएगा। ये एक स्वयं प्रभा कार्यक्रम शुरू हुआ था। स्वयं प्रभा क्या होता है भाई, D T H, D T H पे, डायरेक्ट टू होम पे कुछ जो है शिक्षा की जो है चैनल है, यूट्यूब चैनल जैसा ही डी टी एच पे आता है, उस पर पढ़ाई लिखाई शुरू होती है, चलता रहता है, कोई ना कोई जो है टीवी कार्यक्रम इस पर चलता रहता है। यह पहल 7 जुलाई 2017 में इसकी शुरुआत हुई थी। फ्री डी टी एच डिश पे, डिश टीवी पे ये मुफ्त में उपलब्ध है। वहाँ पे जितने भी क्लास चलती रहती है, ऑनलाइन क्लास इस पे चलता रहता है। फिर ई पाठशाला, ई पाठशाला एन सी ई आर टी की जितनी किताबें हैं, अगर आपको ऑनलाइन पढ़ना है तो ई पाठशाला मोबाइल ऐप डाउनलोड, डाउनलोड कर लीजिए। उस पर एन सी ई आर टी की सारी किताबें जो हैं यहाँ पे आपको ई पाठशाला मोबाइल ऐप पे मिल जाएंगी। 1 से लेकर 12वीं तक की सभी किताबें ऑनलाइन इस पर उपलब्ध हैं। फिर आ जाइए स्टडी इंडिया हैकेथॉन SIH, एक राष्ट्रीय अभियान है, इसकी शुरुआत 2017 में हुई थी। एक तो हो गया study in India portal, study in India, इसका मतलब ये था कि ये जो विदेशी छात्र भारत में पढ़ना चाहते हैं उनके लिए एक पोर्टल बनाया था, स्टडी इन इंडिया कार्यक्रम शुरुआत हुई थी। स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन क्या है कि जितने भी एक राष्ट्रीय अभियान है इसमें पैसा दिया जाता है, इसमें जो है एक हैकेथॉन होती है, एक प्रतियोगिता होती है, इसमें सारे बच्चे भाग लेते हैं। ऐप डेवलप करने वालों को, वेबसाइट बनाने वालों को, जो भी नया चीज़ करते हैं उनके लिए ये चीज़ें शुरू होती है, उनके लिए स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन शुरू किया गया था। तो ये आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। अगर आप लोगों को इसका PDF Download करना है तो डिस्क्रिप्शन में जाके इसका PDF Download कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा। अगले जो है वीडियो में हम लोग जो है और किसी चीज़ की प्रैक्टिस करेंगे। के बी एस एन बी एस के क्लासेस हम लोग कर ही रहे हैं, तो उन सारी चीज़ों को हम लोग आगे देखेंगे।